विनेश को सिल्वर मेडल मिलेगा। अभी तो विनेश पेरिस में है, लेकिन जब वो भारत लौटेंगी तो अपना सिल्वर मेडल लेकर लौटेंगी। नमस्कार, मैं आपके साथ के के राणा, online news india देख रहे हैं आप। विनेश को सिल्वर मेडल मिले इस बात की दुआ हर हिंदुस्तानी कर रहा है। दिल की गहराइयों से हर कोई यही चाहता है कि विनेश को विनेश का हक मिलना चाहिए। वो फाइनल में नहीं खेली, उसका जो भी कारण रहा उस पर हम बात नहीं करते, लेकिन सेमीफाइनल तक जिस तरह से विनेश ने अपना खेल खेला, उसने सभी की आंखों को खुले का खुला रहने दिया और हर कोई उनके हर क्षण के खेल पर अपनी नजर गाड़ कर बैठा था। जिस तरह की प्रतिस्पर्धा उन्होंने खेल में दिखाई और अपनी काबिलियत को साबित किया, हर कोई ये चाहता है कि विनेश को विनेश का हक मिल जाए। लेकिन आज सुबह सूरज उगने से पहले जिस तरह की खबर विनेश ने अपने एक्स पर पोस्ट कर कर दी और उन्होंने कहा कि कुश्ती को अलविदा। जितना दुख उनके मेडल ना जीतने और उनके डिस्क्वालीफाई को लेकर था, उतना ही दुख पूरे हिंदुस्तान को उनके संन्यास लेने से है। लेकिन इसी बीच एक अच्छी खबर यह है कि विनेश ने रात 8 बजे के आसपास भारतीय समय अनुसार रात 8 बजे के अनुसार यानी कि 7 अगस्त को सीएएस में अपील की है कि उसे सिल्वर मेडल मिलना चाहिए। सबसे पहले तो यह समझ लीजिए कि सीएएस क्या है। सीएएस की फुल फॉर्म है court of arbitration for sports, यानी कि यह कोर्ट खेलों से जुड़े हुए मामलों को लेकर सुनवाई करता है और ऐसे में विनेश को 4 वकील दिए गए हैं। उन्नीस सौ चौरासी में इस कोर्ट की स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है, लेकिन जहां भी ओलंपिक होते हैं या जो देश जिस शहर में ओलंपिक का मेजबानी कर रहा होता है, वहां एक अस्थायी कोर्ट बनाई जाती है ताकि खेलों से जुड़े हुए मामलों को लेकर उन पर सुनवाई की जा सके। पेरिस ओलंपिक ने ही 4 वकील निःशुल्क तौर पर विनेश को दिए हैं, जो इस सीएएस में विनेश का पक्ष मजबूती के साथ रखेंगे। वो 4 वकील कौन है उनको भी जरा एक बार देख लीजिए। Joel Monlouis, Estelle Ivanova, Hevin Estelle, Hevin Estelle Kim और चार्ल्स एमसन। ये 4 वकील हैं जो सीएएस में विनेश के पक्ष को रखेंगे। अब इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि कल दो मुद्दों को लेकर जो कोर्ट में अपील की थी, जो मेल किया था सीएएस को विनेश ने, उन दो मुद्दों को समझिए। सबसे पहला पॉइंट विनेश ने यह कहा था कि अभी फाइनल खेल शुरू होने में लगभग 4 घंटे हैं, मुझे दोबारा से वजन कराने का मौका दिया जाए और फाइनल खेलने का मौका दिया जाए। जब वो ये मेल लिख रही थी उस समय की ये बात है।
और दूसरा पॉइंट उन्होंने कहा था कि अगर मुझे फाइनल खेलने का मौका और दोबारा वजन कराने का मौका नहीं मिलता है तो मैंने सेमीफाइनल तक का खेल तो अच्छे से खेला है और तब मेरा वजन भी 50 किलोग्राम के अंतर्गत ही था, यानी कि उतना ही था, तो मुझे कम से कम सिल्वर मेडल तो दिया जाना चाहिए। जिसको लेकर उनके पहले बिंदु को तो कोर्ट ने खारिज कर दिया और उसने कहा कि खेल को लेकर सारी चीजें अब हर तरह से व्यवस्थित हो चुकी हैं और तय हो चुकी हैं, अब उनमें बदलाव नहीं किया जा सकता है। लेकिन हां, इस बात की अपील को जरूर स्वीकार कर लिया गया कि आपको सिल्वर मेडल मिलेगा या नहीं मिलेगा, जिसके लिए चार वकील विनेश को दिए गए और ये चारों वकील विनेश की तरफ से पक्ष रखेंगे। और अब ऐसे में एक ये बड़ी उम्मीद जग गई है कि विनेश को सिल्वर मेडल मिल जाएगा। लेकिन जिस तरह की सारी बातें हैं वो पक्ष विनेश का कर रही हैं और विनेश को सिल्वर मेडल मिलने की उम्मीद अधिक हो गई है। यानी कि इसीलिए यह कहा जा सकता है कि जब पेरिस से भारत विनेश लौटेंगी तो वो अपना सिल्वर मेडल लेकर लौटेंगी। कल से लेकर आज तक जितने भी बाढ़ हर हिंदुस्तानी के दिल पर, हृदय पर चले हैं, ये कह सकते हैं कि ये खबर उन जख्मों पर एक मरहम है कि विनेश सिल्वर मेडल तो लेकर लौटेगी। अब ऐसे में सबसे पहले थोड़ा सा इस बात को भी समझ लीजिए कि विनेश जब पहला मुकाबला खेली, यानी कि 6 अगस्त को जब विनेश अपना मुकाबला खेली तो उस समय पर उसका वजन उनचास दशमलव नौ किलोग्राम था, यानी कि 50 किलोग्राम से थोड़ा सा कम, यानी कि 50 किलोग्राम की कैटेगरी में खेलने के लिए एकदम पर्याप्त। लेकिन जब बैक टू बैक उनके तीन मैच हुए तो उसके चलते उन्हें एनर्जी ड्रिंक और एनर्जी फूड दिया गया खाने के लिए, ताकि वो लगातार अपना खेल खेलती रहें बिना थके। और वही काम उन्होंने किया भी। और ऐसा अमूमन सभी खिलाड़ी के साथ किया जाता है कि उन्हें एनर्जी ड्रिंक और एनर्जी फूड दिया जाता है, वही विनेश के साथ किया गया। लेकिन जब विनेश का वजन फूड और एनर्जी ड्रिंक पीने के बाद बढ़ा, जो लगभग 42 किलोग्राम से थोड़ा सा ज्यादा हो चुका था, जिसके चलते विनेश ने अपने बाल भी काटे, पूरी रात भर वो एक्सरसाइज करती रही, साइकिलिंग करती रही और तमाम चीजें वो करती रही, यहां तक कि अपने नाखून भी काट लिए गए। लेकिन उसके बाद भी वजन घटते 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 100 ग्राम ज्यादा रह गया।
और जिसके चलते उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। लेकिन अब कोर्ट में यह सुनवाई और जिसकी उम्मीद ये जग रही है कि विनेश को सिल्वर मेडल मिल जाएगा, यही उम्मीद भारत के लिए बहुत बड़ी उम्मीद है। गोल्ड ना सही, लेकिन सिल्वर तो भारत की बेटी लेकर लौटेगी। अब देखना यह होगा कि आखिर पक्ष कितनी मजबूत तरीके से रखा जाता है और कोर्ट उस पर किस तरह का फैसला सुनाता है, क्योंकि कोर्ट को लेकर यह भी कहा जाता है कि ओलंपिक खेल का उद्घाटन शुरू होने के बाद से लेकर उसके पहले और फिर 10 दिन की अवधि तक अगर किसी भी तरह का कोई भी डिस्प्यूट होता है या किसी को कुछ भी मामले को लेकर विवाद होता है तो उसकी सुनवाई सीएएस करता है और 24 घंटे के भीतर उसे सुनवाई करनी होती है। इसीलिए जब 7 अगस्त भारतीय समय अनुसार 7 अगस्त रात को आठ सवा आठ बजे के आसपास विनेश मेल करती हैं तो उन्हें तुरंत ही मेल का जवाब मिल जाता है कि उनके किस बिंदु को स्वीकार कर लिया गया और किसको नहीं। और उसके बाद यह माना जा रहा है कि 24 घंटे के भीतर इस पर सुनवाई और फैसला भी आ जाएगा। यानी कि उम्मीद की किरण जो उगते हुए नजर आ रही है वो अब सूरज दूर नहीं, जब उस सूरज की चमक में, इस उम्मीद की किरण में सिल्वर मेडल चमकेगा और वो भी विनेश के हाथ में। लेकिन विनेश, आप मेडल सिल्वर लेकर आए, ये दुआएं हैं पूरे देश की। आप गोल्ड नहीं लेकर आ पाई, उससे हमें फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपने जो अपना खेल खेला है उस खेल ने पूरी दुनिया को आपका भारत का लोहा मानने पर मजबूर कर दिया है। और सबसे बड़ी बात यह कि जो बात कही जाती है कि हमारी छोरी के छोरों से कम है, यह आपने एक बार फिर से साबित कर दिया है। हमारे लिए आप मेडल लेकर आए या ना आए, लेकिन आप हमारे लिए चैंपियन थी, चैंपियन हैं और चैंपियन रहेंगी। इसी को लेकर जिस तरह से आपने संन्यास लिया, यह जरूर हर भारतीय के दिल पर एक गहरा घाव करने जैसा है, क्योंकि आपको अभी और कुश्ती लड़ते हुए देखना भारत चाहता है, क्योंकि आपको इसी तरह की प्रतिस्पर्धा में अपने प्रतिद्वंदी को मात देते हुए पूरा भारत देखना चाहता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि विनेश संन्यास लेने में आपने थोड़ी जल्दी कर दी। लेकिन इसी बीच महावीर फोगाट का भी बयान सामने आया और जिसमें उन्होंने ये कहा कि जब विनेश पेरिस से भारत लौटेगी तो मैं और पूरा परिवार उसे इस बात के लिए समझाएंगे कि संन्यास न ले और अभी 2028 का ओलंपिक और खेले और उसमें भारत के लिए गोल्ड लेकर आए। और ये सिर्फ महावीर फोगाट नहीं चाहते हैं, ये पूरा देश चाहता है विनेश। विनेश को एक बार फिर से ओलंपिक में खेलते हुए पूरा देश देखना चाहता है और पूरे देश की दिलों से आपको बधाई और शुभकामनाएं। और साथ ही पूरा देश आपके लिए यही दुआ कर रहा है कि कोर्ट का फैसला जल्द से जल्द आपके पक्ष में आए और आप जब भारत लौटें तो चांदी चमकाते हुए लौटें। विनेश को लेकर आप क्या सोचते हैं और उन्हें सिल्वर मेडल मिले नहीं मिले या क्या कुछ रहे, उसको लेकर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।